दोस्तों, आज का वीडियो बहुत ही खास है क्योंकि कुछ एक दो लोगों ने मुझे कमेंट किया था जो जानना चाहते थे नॉन टेक्निकल इंफॉर्मेशन कि अगर कोई जहर खा ले तो उसको हम कैसे बचा सकते हैं। तो फाइनली मैं सोचा कि इसके ऊपर भी एक वीडियो बनाऊं, एटलीस्ट काफ़ी लोगों को इसके बारे में पता चल सके कि ऐसी सिचुएशन में क्या कर सकते हैं।
दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और इस घंटे को बजाय ऑल प्रेस करें हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि टॉपिक क्या है। टॉपिक ये है कि अगर कोई जहर खा लेता है तो तुरंत इसे कैसे बचाया जा सकता है। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको मैं बता दूं कि आज के समय में लोगों में टेंशन और स्ट्रेस बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। लोग छोटी-छोटी बातों पर दुखी हो जाते हैं और स्ट्रेस लेना चालू कर देते हैं। आज की सोशल मीडिया और इंटरनेट के ज़माने में भी लोग भावुक होते जा रहे हैं। भारत में लगभग दोस्तों हर दिन 100 से ज़्यादा आत्महत्याएं होती हैं, जिसमें ज़्यादातर लोग जहर खाते हैं। तो यदि आप जान जाते हैं कि उस जहर को शरीर से कैसे निकाला जा सकता है तो इससे आप मासूम की जान बचा सकते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर कोई व्यक्ति जहर खा लेता है या फिर दोस्तों गलती से उसके शरीर के अंदर चला जाता है तो आपको दोस्तों बस इतना ही करना है कि आपको एक गिलास पानी लेना है और उसके अंदर आपको एक मुट्ठी भर नमक मिला लेना है और उसके बाद उसको अच्छी तरीके से मिलाने के बाद आपको उस पर्सन को, उस मरीज को पिलाना है। आपको मैं बता दूं दोस्तों, जब ये पानी पेट के अंदर जाता है तो ज़्यादा नमक और सोडियम होने की वजह से पेट इसे बर्दाश्त नहीं कर पाता, जिसकी वजह से दोस्तों उसको काफ़ी ज़्यादा उल्टी होने के लिए महसूस होता है। तो उस पानी के साथ साथ वो जहर भी बाहर आ जाता है। आपको बता दूं दोस्तों कि उल्टी के साथ जहर का ज्यादातर हिस्सा शरीर के बाहर आ जाता है। इस तरीके से दोस्तों उस मरीज की जान बचाई जा सकती है। और दूसरे शब्द में कहें तो उस मरीज को हॉस्पिटल ले जाने के लिए टाइम ज्यादा आपके लिए मिल जाएगा, जिसे हॉस्पिटल में मेडिकल सुविधाओं के द्वारा उसे बाहर निकाला जाता है। दोस्तों, सबसे जरूरी बात मैं आपको बता दूं कि अगर कोई व्यक्ति जहर खा लेता है तो सबसे पहले उसे सोने ना दें। आपको मैं बता दूं किसी भी हाल में उसे सोने नहीं देना है। तो दोस्तों, जैसे एक छोटी सी हेल्थ के लिए इंफॉर्मेशन था, I hope ये वीडियो आपको पसंद आया रहेगा। और अगर आपको कुछ और भी इंफॉर्मेशन चाहिए, जैसा कि मैं आपको हमेशा बोलता हूं, तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कीजिएगा। चाहे इंफॉर्मेशन एक के लिए हो या फिर सौ के लिए, मैं आपके लिए जरूर वीडियो बनाऊंगा। तो चलो दोस्तों, आपको मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you so much.